बहुत बहुत स्वाइब आप सभी का आपके अपने YouTube चाल पर आज की वीडियो बहुत ज़ादा खास होने वाले दोस्तों क्योंकि आसकी वीडियों आपको बताऊंगा अगर आपको भी कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है अगर आप अपने मुबाइल में किसी भी अ देखने को मिल सकता है या फिर कुछ इस तरह से यहाँ पर अलग-अलग जो है वर्जन में अलग-अलग मोबाइल में अलग-अलग तरह से देखने को मिल सकता है बट जो इनका solution है वो एक ही है दोस्तों आज की वीडियो में वहीं बताने वाला हूं और आपकी problem 101% solve हो जाए अब आपको क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से options आएंगे अब आपको थोड़ा से यहाँ पर देखने को मिलेगा special app access यहाँ पर आपको क्लिक करना है अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा device admin app यहाँ पर आप देख पाएंगे second number पर यहाँ पर यह option है आपको जो है इस पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद आपके सामने जो है find my device का option आएगा यहाँ पर आप देख पाएंगे इस पर मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर आपको deactivate ही रखना है यहाँ पर back चले जाना है back आने के बाद आप मैं बताता हूँ आपको अब यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलेगा अब यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलेगा अनिस्टाल अपडेट्स यहाँ पर आपको इस उप्षन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ok कर देना है जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने uninstall updates यहाँ पर uninstall successfully हो चुका है अब यहाँ से फिर से एक बार ok करना है और आप इसका clear data कर दें यह clear catch कर देंगे यहां से आप इतना करने के बाद आपकी यहां पर back चले जाना है बैक जाने के बाद अपना mobile यहां पर एक बार reboot कर सकते हैं यहां पर मैं जो है reboot कर देता हूँ बस इतना काम आपको कर लेना दोस्तों आपकी यह problem 100% solve हो जाएगी ओप आपको वीडियो पसंद आए वीडियो पसंद रहे तो वीडियो को लाइक कर देना और चाल को सब्सक्राइब कर लेना